मेरे पैरे देश्वासियों, कुछ लोग समझते हैं कि इनोवेशन करने के लिए आपका साइंटिस होना जरूरी है, कुछ सोचते हैं कि दूसरों को कुछ सिखाने के लिए आपका टीचर होना जरूरी है, इस सोच को चुनोती देने वेले व्यक्ति हमेशा सरहानिया होते हैं, अब जैसे क्या कोई किसी को सोल्जर बनने के लिए प्रसिक्षित करता है, तो क्या उसको सैनिक होना जरूरी है, आप सोच रहे होंगे कि हाँ जरूरी है, लेकिन यहाँ थोड़ा सा ट्रिष्ट है, माई गौपर कमलकान जी ने मीडिया की एक रिपोर्ट साजा की है, जो कुछ अलग बात कहती है, ओडिसा में अराखुडा में एक सज्जन है नायक सर, वैसे तो इनका नाम सिलु नायक है, पर सब उन्हें नायक सर ही बुलाते हैं, दरसल वे man on a mission है, वो उन युवाओं को म मुप्त में प्रसिक्षित करते हैं, जो सेना में शामिल होना चाहते हैं, नायक सर के और्गनेशन का नाम महा गुरु बटेलियन है, इसमें फिजिकल फिटनेस से लेकर, इंटर्व्यूस तक और राइटिंग से लेकर, ट्रेनिंग तक, इन सभी पहलूँ के बारे में बताय जाता है, आपको यह जानकर हैरानी होगी, कि उन्होंने जिन लोगों को प्रस्रिक्षन दिया है, उन्होंने थल से ना, जल से ना, वायू से ना, CRPF, BSF, ऐसे यूनिफर्म फोर्सिस में अपनी जगह बनाई हैं, वैसे आप यह जानकर भी आस्टेरे से भर जाएंगे, कि स दिलू नायक जेने खुद उडिशा पुलीस में भरती होने के लिए प्रयास किया था, लेकिन वो सफल नहीं हो पाए, इसके बावजुद उन्होंने अपने प्रशिक्षन के दम पर अनेक युवाओं को राश्टर सेवा के योगे बनाया है, आईए हम सब मिलकर नायक सर को सुपामना दे कि वह हमारे देश के लिए और अधिक नायकों को तयार करें कम सालות में प्रश हे जार आईए हमारे देज़ाइं गर वह हमारे देशnar को ब धे जाए, आए हमारे बनायकों को हमारे अनेकों के लिए झाल झाल